दोस्तों, ये गाड़ी आई है हमारे पास XL-100 मोपेड गाड़ी है। जब इसे स्टार्ट करते हैं तो इसकी ये किक है, ये नीचे डली हुई रह जाती है, ऐसे ही रह जाती है, ये वापसी नहीं आती है। इसकी जो किक spring है इसके अंदर लगी है वो टूट गई है, तो इसे हम नया डालेंगे। तो मिलते हैं वीडियो के अंदर। तो भाई ये जो मिस्त्री हैं वो छोटू मिस्त्री, इसका नाम है Gagan भाई। तो पहले ये जो प्लास्टिक वाला चैम्बर है इसे हम पेचकस की मदद से खोलेंगे और फिर प्लास्टिक का ये चैम्बर खोलकर इसके अंदर जो पंखा निकलता है उसके तीन बोल्ट खोलेंगे और उसके बाद ये जो बारह एम का बोल्ट है उसे भी खोलेंगे। दोस्तों हमने ये चैम्बर को खोल दिया। इस जो पंखा है इसके अंदर तीन एम एम तीन बोल्ट होते हैं जो कि पेचकस वाले होते हैं। थोड़े जो चैम्बर के बोल्ट होते हैं वो दस एम एम के होते हैं, ये जो पंखे में लगे होते हैं वो आठ एम एम के होते हैं। अभी इन्हें सभी को खोलकर जो किक वाला बोल्ट है उसे भी खोलकर हम किक के spring को निकालेंगे बाहर। दोस्तों फिलहाल ये छोटू भाई इन पंखों को खोल रहे हैं। भाई इनकी ये यूट्यूब पर वीडियो पहली बार आ रही है, तो दोस्तों थोड़ा वीडियो कर दें लाइक, जिससे ये छोटू भाई का वो हौसला बढ़े। फिलहाल उन्होंने ये जो पंखा है वो कर दिया बाहर। पंखे के जस्ट नीचे पेचकस वाले बोल्ट होते हैं जो कि टेन एम एम के चूड़ी वाले होते हैं। फिलहाल ये कर रहे हैं बाहर इन बोल्टों को। इन बोल्टों को खोलकर ये चैम्बर जो प्लास्टिक वाला है उसे बाहर नहीं करेंगे हम, इसे केवल खोलकर थोड़ा हाथ से प्लास्टिक वाले चैम्बर को पकड़कर इसके बाद जो किक का बोल्ट है उसे हम खोलकर, जैसे कि हम अभी खोल रहे हैं रिंग पाना से बारह नंबर के से, इससे जो किक को बाहर निकाल कर ये जो किक के जस्ट बगल में छोटा जो प्लास्टिक का आप कवर देख रहे हैं, इनका जो तीन बोल्ट लगा होता है इसके जस्ट ही अंदर किक spring लगी होती है। फिलहाल ये हमने किक को कर दिया है बाहर। इसके अंदर ये तीन जो बोल्ट हैं इन्हें भी अभी लूज करते हैं और लूज जैसे कि अभी हमने लूज करके इन तीनों बोल्टों को अभी रिमूव कर दिया है और ये जो चैम्बर है इन्हें हमें कर दिया बाहर। अब इसके अंदर सबसे पहले इसमें नोक प्लास का लॉक लगा होता है, इसके अंदर बारसर, फिर बुश, उसके ऊपर spring. दोस्तों इस प्रकार लगा होता है। तो सबसे पहले हम नोक प्लास की सहायता से लॉक को बाहर खोलेंगे। जैसे कि हमने ये जो लॉक है वो नोक प्लास की सहायता से बाहर आराम से निकाल लिया है। इसके बाद ये बारसर निकाल लिया, जो कि आप देख रहे हैं सेम बारसर की तरह इस बारसर होता है। यह जो बुच है प्लास्टिक का, इसे हम अभी थोड़ा टाइट लगा है, पेचकस की मदद से बाहर निकालते हैं।
तो दोस्तों, थोड़े टाइट होने की वजह से हमने पेचकस के सहारे अभी जो बुच है वो कर निकाल लिया है बाहर। अब जो spring है वो साफ्ट में धसी हुई होती है तो पेचकस की मदद से जो spring है उसे हम बाहर की तरफ़ निकालते हैं और दिखाते हैं आपको spring कहाँ से टूटी है। दोस्तों, अभी थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि उसमें साफ्ट में फंसी हुई है इसलिए आए। दोस्तों, ये जो spring है वो हमने कर दिया बाहर। फ़िलहाल जो इसका टूटा हुआ है, ये जो कोना देख रहे हैं, यह कोने से टूट गई है। और ये spring T V S Star Sport और XL-100 की एक ही होती है। आप इस spring को T V S Star Sport में भी डाल सकते हैं। फ़िलहाल ये मैं टी वी एस कंपनी का डाल रहा हूँ। कंपनी की दोस्तों ज़्यादा महँगी नहीं आती किसी भी गाड़ी की अगर किक spring को रिप्लेसमेंट करना है तो जेन्युइन ही डलवाएँ या डालें। तो दोस्तों हमने सबसे पहले spring लगाना है, उसके बाद बुश लगाना है, बुश के जस्ट ऊपर बार्सल, उसके जस्ट ऊपर नॉक प्लास का लॉक लगा होता है। जैसे कि हमने spring को कर दिया है सेटल। सेटल करने के बाद दोस्तों इसमें किक बिठाकर और आराम से नीचे की तरफ़ दबाकर हमें छोड़ना है कि हमारी जो किक spring है वो अच्छी तरीके से बैठी है कि या नहीं। जो दोस्तों अच्छी तरीके से बैठ जाएगी तो हमारी जो किक spring है वो आराम से ऊपर की तरफ़ फेंक मारेगी और अच्छी तरह से काम करेगी। दोस्तों अभी हमने चेकिंग ओनली किया है फ़िलहाल और इसे चैम्बर को प्लास्टिक लगा रहे हैं क्योंकि कहीं पे ये दिक्कत ना दे के कहीं पे अड़े ना। तो दोस्तों अभी हम टाइट करके देखते हैं। फ़िलहाल ये तीन बोल्ट हमने टाइट कर लिए हैं, थोड़ा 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 टाइट कर लिए हैं क्योंकि किसी में अगर किसकी वजह से हमारी जो किक spring है वो अड़ास तो नहीं मान रही है। फ़िलहाल अलार्स हमने नहीं मान रही थी, इसलिए हमने ये जो बार्सल है उसे फिटिंग कर दिया है अभी इसमें और नॉक प्लास की सहायता से लॉक भी फिटिंग कर दिया है। अब इसे हम चैम्बर को लगाते हैं। दोस्तों ये हमने चैम्बर फ़िलहाल लगा दिया है। इस चैम्बर के तीन ही बोल्ट हैं, तीनों को अलग एक साइड रखें क्योंकि कोई भी बोल्ट चेंज ना हो। चेंज होने की वजह से आपकी चूड़ी में दिक्कत या फेल होने की वजह से बहुत सारा नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए जो भी इसके बोल्ट हैं वो अच्छी तरीके से सेफ सुरक्षित जगह पर रखें, कोई भी पेच की अदला बदली ना करें। मतलब किसी दोस्तों अभी ये जो ग्राहक देख रहे हैं ये हमारी दुकान पर आए थे। बाबा जी मेरी दुकान आपको किसने बताई?
मैंने किसी आदमी से पूछा था, उसने बताई थी कि मंदिर के जस्ट बगल में दुकान है। तो हमारी जो दुकान है वो मंदिर के ठीक बगल में है, सामने मंदिर है, हमारी टंकी नगर चौराहे पर दुकान है। तो भाई मैंने जो काम किया वो कैसा लगा आपको? बहुत बढ़िया लगा। ये कह रहे हैं बहुत अच्छा लगा। तो मिलते हैं भाई, अभी अपन गाड़ी के पास आ चुके हैं। फ़िलहाल ये बोल्ट हैं वो हम टाइट करते हैं सही बोल्टों को। जहाँ पे जिस जगह पे बोल्ट आपने खोला था वही जगह पे फिट करें, जिससे हमारा कोई भी कसते समय परेशानी ना आए। फ़िलहाल अभी हमने पंखा का फाउंडेशन है उसे हम टाइट करेंगे। टोटल ये बोल्ट हैं उन्हें भी टाइट करेंगे। तो दोस्तों जब भी बोल्टों को टाइट करें तो फ़िलहाल ऐसा ना करें सबसे पहले एक फुली टाइट कर दिया, उसके बाद दूसरा फुली टाइट किया, तो दो दो इस प्रकार ना करें। तो फ़िलहाल फुल हमने बोल्टों को कर दिया है टाइट। और जो पंखे के बोल्ट हैं वो तीनों सेम होते हैं, आप किसी भी बोल्ट को कहीं पर भी लगा सकते हैं। जो पंखा देख रहे हैं ये हमने फिटिंग कर दिया है। अब इन्हों जो तीन बोल्ट हैं इन्हें हम आमने सामने की तरफ अच्छी तरीक़ा से टाइट करेंगे, क्योंकि ये पंखा है। पंखा जैसे आप एक्सीलेटर मारोगे तो ये पंखा है जो मैग्नेट पर कसा होता है, तो एक्सीलेटर मारते हैं तो पंखा बॉडी तेज़ी से घूमता है, इसलिए ये तीनों बोल्ट हैं वो अच्छी तरीक़ा से टाइट कर लें। दोस्तों इस XL-100 में या किसी भी किसी भी गाड़ी में मैग्नेट के ऊपर अगर पंखा लगा है तो वह लगा होता है सिलेंडर किट को ठंडा करने के लिए। मोपेड गाड़ी में ज़्यादातर सभी में लगा देखा होगा कि सभी में पंखा लगा होता है। दोस्तों ये पंखा लगा होता है वो एक सिलेंडर किट है हमारी जो वो ठंडी बनी रहे, हमारी गाड़ी ज़्यादा लंबे रूट में चले तो जो सिलेंडर किट है वो हीट होकर हमारी गाड़ी बंद ना हो या झटके ना ले। तो, तो अगर इसका कभी भी बाहर से कवर टूट जाता है या पंखा किसी भी तरीक़ा से टूट जाता है तो उसे नया ज़रूर डालें। फ़िलहाल हम करते हैं बाहर वाले चैम्बर को फिटिंग, और फिटिंग करने के बाद मेरी वीडियो कैसी लगी, थोड़ी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को कर देना है सब्सक्राइब और वीडियो कर दें लाइक। तो भाई एक वीडियो बसाना बनाने में बहुत सारा समय लगता है, बहुत सारे ऐप का यूज करना पड़ता है। तो दोस्तों एक लिए मेरे एक सब्सक्राइब मेरे लिए आए बहुत महत्वपूर्ण होता है। फ़िलहाल हम सभी बोल्टों को करते हैं टाइट और जो किक है उसे भी कंप्लीट करते हैं। फिर हम गाड़ी को करेंगे स्टार्ट कि हमारी जो spring है वो प्रॉपर तरीक़ा से काम कर रही है या नहीं।
दोस्तों फ़िलहाल हमने सभी बोल्टों को कर दिया है टाइट, जो किक है अभी हम इसे बिठाते हैं। किक बिठाने के बाद दोस्तों जैसे कि हम किक बिठाएँगे, उसका जो बारह एम का बोल्ट है उसे थोड़ा किक को नीचे करके बारह एम का बोल्ट कसें, जिससे हमारा बोल्ट बहुत अच्छी तरीके से टाइट हो जाए। जैसे कि हमने एक हाथ से नीचे कर लिया और दूसरी रिंग पाना से हमें जो बारह एम का बोल्ट है उसे हम करते हैं टाइट। दोस्तों कोई भी बोल्ट लूज ना छोड़ें। हमने कर दिया है टाइट, अभी गाड़ी करते हैं स्टार्ट। हमने गाड़ी देखो स्टार्ट कर दी और जो हमारी किक है वो हमारी वापसी बिल्कुल सही मार रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thanks watching the videos.